हैं आप सब आप सभी का आपके अपने YouTube channel sociology with Sangeeta में मैं SANGEETA स्वागत करती हूँ। आज का जो हमारा टॉपिक है, इसमें हम लोग जो WESTERN SOCIOLOGICAL THINKERS हैं GEORGE_HERBERT_MEAD, जिन्हें जी एच मीड के नाम से भी जाना जाता है, उनकी थ्योरी SYMBOLIC INTERACTIONISM के संदर्भ में देखेंगे। और ये जो थ्योरी है ये आपका ugc net का यूनिट वन का फाइव में पूछा जाता रहा है। तो चलिए क्लास को लेट ना करते हुए स्टार्ट करते हैं। GEORGE_HERBERT_MEAD का जो SYMBOLIC INTERACTIONISM का जो सिद्धांत है, इसे प्रतीकात्मक अंतःक्रियावाद का सिद्धांत कहा जाता है। तो इनकी थ्योरी जानने से पहले इनकी हम लोग थोड़ी बायोग्राफी देख लेते हैं। तो GEORGE_HERBERT_MEAD का जन्म 27 फरवरी 1863 साउथ हेडली यूएस में हुआ था तथा इनकी मृत्यु 23 अप्रैल 1931 यूएस के शिकागो में हुई थी। वे एक अमेरिकी दार्शनिक, समाजशास्त्री और मनोवैज्ञानिक थे जो मुख्य रूप से शिकागो विश्वविद्यालय से संबंधित थे, जहां वे कई प्रतिष्ठित व्यवहारिक लोगों में से एक माने जाते थे। तो इनकी जो थ्योरी थी वो था प्रतीकात्मक अंतःक्रियावाद का सिद्धांत। जी एच मीड को प्रतीकात्मक अंतःक्रियावाद का सिद्धांत का प्रणेता माना जाता है। आप कह सकते हैं कि जो प्रतीकात्मक अंतःक्रियावाद का सिद्धांत है, इसके तो जो एक प्रणेता हैं वो हर्बर्ट ब्लूमर हैं, लेकिन हर्बर्ट ब्लूमर से वे भी थे, लेकिन जी एच मीड को ही मुख्य रूप से माना जाता है। तथा इन दोनों के बीच जो थ्योरी के बीच जो अंतर है उसे भी मैं क्लास में बताऊंगी, इसलिए आपसे रिक्वेस्ट है कि आप क्लास के लास्ट तक बने रहें। अगर आपको ये क्लास हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ इसे लाइक करें तथा अपने दोस्तों से शेयर करें तथा मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। तो जी एच मीड की जो थ्योरी है उसे कहा जाता है आई मी सेल्फ थ्योरी, यानी कि मैं, मुझे और स्वयं का सिद्धांत या स्व का सिद्धांत बोला जाता है। ये जो थ्योरी है ये एक समाजीकरण का सिद्धांत के अंतर्गत आता है और उनकी जो थ्योरी है उसे सामान्यीकृत अन्य, जिसे कि जनरलाइज्ड अनदर बोला जाता है, और एक और इनकी थ्योरी थी सिग्निफिकेंट अदर। तो SYMBOLIC INTERACTION का जो इनकी थ्योरी है माई मी और सेल्फ थ्योरी, यानी कि मैं, मुझे और स्व का सिद्धांत, इसमें जो जनरलाइज्ड अदर है यह ये बताता है कि जनरलाइज्ड अदर मतलब वे लोग होते हैं जो दूर के रिलेशन के होते हैं, जिनसे हम दूर के साथ हमारा उनका समाजीकरण होता है। और सिग्निफिकेंट जो अदर या सिग्निफिकेंट अदर वे लोग होते हैं, जैसे हमारे फैमिली के मेंबर हो गए या हमारे आसपास के जो घनिष्ठ संबंध वाले लोग हो गए, उनसे जो हमारा समाजीकरण होता है, ठीक है, ये इसमें बताता है। इसमें हमें बहुत ज़्यादा हम इफ़ेक्ट होते हैं, उनको देखकर अपने भूमिका का निर्वाह करते हैं। जैसे मान लीजिए आप एग्जाम्पल के तौर पर देख सकते हैं कि कोई एक बच्चा है जो परिवार में जन्म ले रहा है, तो वो परिवार के फैमिली के मेंबर के साथ उसका घनिष्ठ संबंध होगा, यानी सिग्निफिकेंट अदर रिलेशन में उसका रिलेशन आएगा। तो वो अपने परिवार में अपनी मॉम से, अपने डैड से, या फिर अपने आस पड़ोस के, या फिर जब वो प्लेग्राउंड में जा रहा है खेलने के लिए वहाँ पे, या फिर जब वो स्कूल में पढ़ रहा है तो वहाँ के लोगों से वो कुछ सीखता है, समाजीकरण सीखता है। उसको लगता है कि मेरी मॉम ऐसा कर रही है तो मुझे भी ऐसा करना चाहिए, मेरे पड़ोसियों के बच्चे ऐसा कर रहे हैं तो मुझे भी ऐसा करना चाहिए। तो इससे क्या हो जाता है कि बच्चा अपने आस पड़ोस के वातावरण से तथा परिवार से अपनी भूमिका को क्या करता है, एडॉप्ट करता है, यानी अपनी भूमिका को ग्रहण करता है। तो हम कह सकते हैं कि आई, मी और सेल्फ का जो थ्योरी है, तो आई क्या हो गया, भूमिका एडॉप्शन का एक रूप हो गया। और मी में क्या होता है कि बच्चा है जो वो समाज को प्रतिक्रिया करके दिखाता है या दूसरे को देखकर जो भूमिका ग्रहण करने की बात होती है वो हो जाएगा मी के अंतर्गत। और कि मैं कैसा कर रहा हूँ, मैंने जो भूमिका का निर्वहन किया उसको फिर मैं किस प्रकार से बना रहा हूँ, किस प्रकार से दिखा रहा हूँ, ठीक है। देखिएगा परिवार में भी जो छोटे-छोटे बच्चे हैं वो माँ को साड़ी पहनते हुए देखते हुए भी बोलते हैं कि मैं भी माँ के जैसा साड़ी पहनूंगा, मतलब क्या है, वो भूमिका को सीख रहा है। कोई बच्चा है अगर वो अपने पापा को सेविंग करते हुए देखा है तो वो बच्चा भी ब्रश लेके पेस्ट लेके अपने सेविंग करना स्टार्ट कर देता है। तो ये सब हो गया जो है वो भूमिका एडॉप्शन का एक थ्योरी हो गया। और सेल्फ क्या थ्योरी बताता है कि जो बच्चा है जो परिवार के अंदर सीखा है वो सेल्फ में जाकर यानी स्व में जाकर अपनी खुद की चेतना के अनुसार वो कार्य करता है। तो हम कह सकते हैं कि आई, मी और सेल्फ का जो थ्योरी है वो पूरी तरह से सोसाइटी पर बेस्ड है, परिवार पर बेस्ड है, जिसमें बच्चा समाजीकरण होता है, उसका समाजीकरण का सिद्धांत कहता है, और उसको अप, जो बच्चा है वो समाज से सीख कर, परिवार से सीख कर अपने आप में ढालता है। तो मैं या आप बोलिए या फिर हम लोग जितने भी लोग हैं वो कहाँ रहते हैं, समाज में रहते हैं, सोसाइटी में रहते हैं। सोसाइटी में रहकर ही हम लोग क्या करते हैं, अंतःक्रिया करते हैं, और अंतःक्रिया के माध्यम से हम बहुत सारी चीज़ों को सीखते हैं, और यही जो चीज़ें जो सीखने की प्रक्रिया है उसको कहा जाता है सिग्निफिकेंट अदर यानी सामान्यकृत अन्य।
अब हम लोग देखते हैं सिग्निफाइड अन अदर जो है या सिग्निफिकेंट अदर है, इसकी प्रमुख मान्यताएं क्या-क्या हैं। तो पहला है कि मनुष्य में विचार करने की क्षमता होती है। यही जो विचार करने की जो क्षमता है ये क्या करता है, एक मनुष्य को पशु के बीच अंतर पता करता है, क्योंकि पशु में क्या होता है कि उसको सोचने की क्षमता नहीं होती, इसलिए उसका समाजीकरण नहीं होता, उसका समाज नहीं होता है। मनुष्य में सोचने की प्रक्रिया होती है, इसलिए मनुष्य का क्या होता है, समाज होता है। फिर सेकंड पॉइंट बोला है कि अंतःक्रिया के दौरान प्रतीकों और अर्थों को सीखते हैं। हम जब समाजीकरण हमारा चल रहा होता है, हम जब एक दूसरे से अंतःक्रिया कर रहे होते हैं, क्या होता है, हम बहुत सारे प्रतीकों को सीखते हैं कि जैसे मान लीजिए कोई गुस्सा है तो गुस्से वो से वो आँख को दिखा रहा है तो हम समझ जाते हैं कि वो गुस्सा है। कोई अगर शरारत कर रहा है तो उसके शरारत भरी नज़रों से भी हमें पता चल जाता है। अगर हम उंगली को मुंह के ऊपर रखते हैं तो इसका मतलब क्या हो गया कि हम किसी को कुछ बोलने से मना किया जा रहा है। तो ये सब क्या है, प्रतीक चिन्ह है जिसका कि अर्थ हम लोग कहाँ सीखते हैं, पर समाज के अंतर्गत ही सीखते हैं, सोसाइटी में ही सीखते हैं। थर्ड है कि क्रियाओं व अन्य क्रियाओं के प्रतिमानित जाल ही समूह और समाजों का निर्माण करते हैं। तो यही जो हमारे क्रियाएं हैं, हमारे अंतःक्रियाएं हैं, वो क्या करती है, एक जाल बनाती है, एक दूसरे के साथ हमारा रिलेशन बनाते हैं और यही रिलेशन जो है वो ग्रुप का निर्माण करते हैं, सोसाइटी का निर्माण करते हैं। अब देखिए कि जो जी एच मीड थे और ब्लूमर थे, उनके बीच क्या अंतर है। जहाँ जी एच मीड ने अंतःक्रिया को बताया, समाजीकरण का माध्यम बताया, आई मी का सेल्फ का सिद्धांत दिया, तो ब्लूमर के थ्योरी में क्या है, उन्होंने यह बताया कि हमारा जो संदर्भ है, यानी संदर्भ हमारे देखने का जो दृष्टिकोण है, जो हमारे देखने का अभिप्राय है समाज के संदर्भ में, उसको ही उन्होंने प्रतीकात्मक अंतःक्रियावाद का सिद्धांत बताया। तो इसलिए अगर आपके एग्जाम के क्वेश्चन में अगर आपको संदर्भ देखने को मिल जाए या फिर हमारे देखने का दृष्टिकोण मिल जाए या अभिप्राय मिल जाए, तो आप इसको बिना कोई डाउट के ब्लूमर में टिक लगाइएगा। और बाकी जो अंतःक्रिया का सिद्धांत, प्रतीक, अर्थ या फिर आई मी और सेल्फ का थ्योरी आपको पता चले तो उसमें GEORGE HERBERT MEAD को आप करेक्ट कीजिएगा। तो I hope, मुझे लगता है कि आप लोगों को आज की जो थ्योरी है वो बहुत ही अच्छी प्रकार से समझ में आ गई होगी। अगर आपकी कोई भी क्वेरीज है तो प्लीज़ आप कमेंट करके मुझे बताएं, तब तथा आपको एक क्लास कैसी लग रही है वो भी मुझे कमेंट से बताएं। मेरे चैनल के साथ बने रहने के लिए आप सभी का thank you.